आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल एक कप सूजी से बहुत ही healthy और tasty nashta. इस नाश्ते को हम healthy और बहुत ही स्वादिष्ट बनाएँगे, झटपट से तैयार हो जाएगा, बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है और सुबह की भागदौड़ में भी आप जल्द से ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसके लिया है एक कप सूजी, बारीक या मोटी कोई भी सूजी आप ले सकते हैं। एक कप सूजी ली है, उसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पे वन फोर्थ कप चावल का आटा। अगर चावल का आटा आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आप बेसन भी यूज़ कर सकती हैं। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कुछ बारीक कटी हुई सब्जियाँ। मैंने प्याज, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और टमाटर, गाजर ये सब सब्जियाँ ली हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी जैसे लौकी हो, गोभी हो, आप कुछ भी इसमें डाल सकते हैं। ये सारी सब्जियाँ डालने से ही नाश्ता बहुत ही healthy बनेगा और जल्दी से तो ये बनने ही वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें इसे बनाने में 10 से 15 मिनट लगेंगे। सुबह जल्दबाजी में हम ये नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। अब मैंने इसमें डाल दी है बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा, कच्चा जीरा डाला है मैंने यहाँ पे। एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिए सफ़ेद वाले तिल। और अब इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग हम डाल देंगे। और आधा चम्मच ही मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, यानी कुटी हुई लाल मिर्च। आप यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दही। आधा कप दही डाला है मैंने और आधा कप ही हम इसमें पानी डालेंगे। पहले हम ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे। और इस बैटर में हमने सब्जियाँ पहले से ही इसलिए डाल दी है ताकि अगर सब्जियों से भी जो पानी रिलीज़ होगा उससे ये बैटर आराम से गीला हो जाएगा। अगर पानी की ज़रूरत होगी तो आगे हम इसमें पानी डालेंगे, अभी इसमें हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। और आधा कप दही, आधा कप पानी डालने के बाद अच्छे से इन सबको मिक्स कर देंगे। ये देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी हम बाद में एडजस्ट करेंगे, अभी केवल हमें इन्हें सब्जियों और सूजी को मिक्स कर देना है ताकि सूजी फूल जाए। और इसे मिला करके हम 10 से 15 मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ये बैटर अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। चावल का आटा और सूजी है वो भी अच्छे से फूल जाएँगे। अब इसे ढक के हम रख देते हैं 15 मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। सुबह की भागदौड़ में झटपट से नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और बड़ी बात यह है कि ये नाश्ता healthy है। हम इस नाश्ते को ज़्यादा तेल में फ्राई नहीं करेंगे, बहुत ही कम तेल में हम इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। इस नाश्ते को सुबह जल्दी बनाने के लिए आप सब्जियों को रात में ही काट के रख सकते हैं।
अब पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ, ये गाढ़ा है, इसलिए इसमें मैंने आधा कप पानी और डाल दिया है और आधा कप पानी डालने के बाद अच्छे से इसे चला लेंगे। इस बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए। देखिए, बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी बैटर की होनी चाहिए, न इसे गाढ़ा होना चाहिए और न ही इसे पतला। अब मैं इसमें डाल रही हूँ one four teaspoon baking soda. आप चाहे तो यहाँ पे इनो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने बेकिंग सोडा डाला है और थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से चला देंगे। बेकिंग सोडा डालने से ये नाश्ता बहुत ही फ्लफ़ी बनेगा। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन। आप पैन, कढ़ाई, तवा कुछ भी ले सकते हैं। उसमें मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब दो बड़े चम्मच भर के हम इसमें बैटर डाल देंगे। हमें इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, मोटा-मोटा ही हम इसे पकाएंगे। ये देखिए, मैंने दो चम्मच भर के बैटर डाल दिया है। गैस की फ्लेम को लो रखा है और लो फ्लेम पे मैंने इसे ढक के तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। ऊपर से अच्छे से ये ड्राई हो गया है। देखिए, इस तरीके से ऊपर से ड्राई होने के बाद ही हम इसे पलटेंगे। अब थोड़ा सा तेल, घी, बटर जो भी आप लगाना चाहें इस पे लगा सकते हैं। अगर बटर या घी लगाएंगे इस नाश्ते का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। बिल्कुल ज़रा सा ही मैंने इसमें घी लगाया है। ये देखिए, नाश्ते का कलर आप देख सकते हैं, अच्छे से ये दोनों तरफ से पक गया है। ये देखिए, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर इसका आ गया है। इसी तरीके से हम तवे पे भी बना सकते हैं। मैं आपको दूसरा तरीका दिखा रही हूँ। तवे पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब इस तरीके से छोटा-छोटा सा हम pancake बना के इसमें तैयार कर सकते हैं। इसे भी कवर करके मैंने दो मिनट के लिए पका लिया था। अब दो मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे। अब इस पे तेल घी आप कुछ भी लगा सकते हैं। छोटे-छोटे बनाना चाहें तो आप इस तरीके से छोटे pancake भी बना सकते हैं। आप बड़ा बनाना चाहें तो कढ़ाई या बड़े पैन में बड़े पीसेस भी इसके बना सकते हैं। देखिए, अच्छे से ये भी पक गया है। इस नाश्ते को आप झटपट से बना के तैयार करें। शाम के टाइम में भी इसे आप जल्दी से बना सकते हैं। आप इसे रात को डिनर में भी ले सकते हैं, क्योंकि ये नाश्ता healthy होने के साथ साथ tasty भी है और झटपट से ये बनके तैयार भी हो जाएगा। इसी तरीके से मैंने ये दूसरा बड़ा pancake भी बना लिया है। ये देखिए, ये दोनों बड़े pancake मैंने बना लिए हैं। मैंने छोटे भी चार से पाँच pancake बनाए थे इसके। chawal ke aate और सूजी से healthy nashta ये बनके तैयार है। इसे आप चटनी, सॉस के साथ, नारियल की चटनी के साथ या चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये नाश्ता बाहर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। खाने में बहुत ही tasty लगता है। यह नाश्ता आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे फिर इस तरीके की नई healthy और tasty recipe के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।